आप जो है वो इस टाइम अपनी क्लास चैनल पे हैं और आज जो है हम पेपर कौन सा स्टेडी करेंगे आज हम पेपर स्टेडी करेंगे 2021 essay 2 मार्च जो की आपका पिछले साल का ये पेपर था उसको जो है हम डिसकस करेंगे और इसी पेपर में आपके कुछ क्वेशन जो रपीट हो भी सकते हैं और वो जो है फाइनल पेपर 2022 में भी आ सकते हैं तो अगर आप नए है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें क्योंकि और भी बहुत सारे पेपर जो है आपको इस चैनल पर मिलने वाले हैं और यहां पे सबसे पहला क्वेशन जो है वो आपका सही बिकल्प चुरने का आया था पिछली बार 5 मार्क्स का रहेगा और यहां प कुछ यहां से आप सीख के जाएंगे यह मेरी गैरेंटी है और अगर आप नए है तो जुरूर सब्सक्राइब करें अपनी क्लास चैनल को आगे भी बने रहने के लिए सो पहला क्वेशन हम स्टार्ट करते हैं निमन में कौन सा भौतिक परिवर्तन है तो आपको पूछा ग मौबद्ति का जड़ना या फिर मौबद्ति का पिखरना तो यहां पर सबसे पहले हम जानेंगे कि लोहे को जब जंग लगता है तब एक नया पदार्त बनता है और जब एक नया पदार्त बनता है इस वह रसाइनिक परिवर्तन होता है ठीक वैसे ही अगर मैगनेशियम की लें तो मैगनेशियम के फीति को जब हम जलाते हैं तब भी एक नया पदार्थ बनता है एक वाइट कलर की जो लो के साथ जो है वो जलता है और वाइट कलर की ही राक बनती है तो वहाँ पे भी एक नया पदार्थ बनता है और जब मोम बत्ति को हम जलाते हैं तो वहाँ भी ए परठा करके जो है हम फिर से मौम बना सकते हैं तो यहां पे कोई भी नया पदार्थ नहीं बना और जहां पे नया पदार्थ नहीं बनता है तो वो एक भौतिक परिवर्तन होता है एक चोटा सा एक्जांपल और बताओं अगर एक लंबी लकडी के आप 10 टुकड़े करने तो टुकड़े जो है वो लकडी लकडी ही रहेगी कोई नया पदार्थ नहीं बनेगा तो वो भी एक भौतिक परिवर्तन है ठीक वैसे ही मौम का पिगणा भी क्या है भौतिक परिवर्तन तो इसका अंसर जो है वो सही यही है और यहीं से आपके तीन क्वेशन जो है वो क्लेर आने वाला है तो आप ज़रूर पूरे question देखें next question जो है लोहे पर जिंक की परत चड़ाना कहलाता the process depositing a layer of zinc on iron is called क्या उसे greasy कन कहते हैं क्या यशद लेपन क्रिसली कन या junk तो यहाँ पे भी हम वही pattern लेंगे देखिए greasy कन grease मतलब आप cycle चलाते हो तो अपनी cycle की chain को grease लगाते हैं right तो वहाँ पे कोई भी परत नहीं चड़ी अगर क्रिसली कन की बात करें तो यह एक बिधी है यहां से crystal को प्रापत करते हैं और जंग लगना तो आप सभी जानते हैं कि जंग लगना एक cynic परिवर्तन है तो वहाँ पे जो है ऐसा कुछ नहीं होता तो इसका सही अंसर जो है वो option B जो है यशद लेपन या फिर इंग्लिश में बात करें galvanization जो है इसका सही अंसर है okay so next question जो है निमन में से कौन सा अव्या व्य जीव कौन सा है एक वाइवी होता है और एक अवाइवी होता है तो यहां पे निमन में कौन सा अवाइवी जीव है यानि के which are following an anaerobic right तो option आपके पास है तो हम जिस चीज को हम पहचानते हैं पहले वहां से start करेंगे देखिए आपके पास मचली है मचली को oxygen चाहिए क्योंकि वो पाने में घुली oxygen का प्रयोग करती है और जोंक उसको भी oxygen चाहिए ली जिसे कहते हैं और आपका amoeba भी उसको oxygen चाहिए तो आपके पास जो answer बचता है that is east तो east जो है इसका बिलकुल सही answer है तो यही इसका answer रहेगा next question इस question से भी हम चार question जो है तीन question extra निकालेंगे रक्त का ठक्का बनाने वाली कोशिका है the cells that form blood clots are is it white blood cells red blood cells petlets और plasma देखिए यहां से एक और question हमारा जो है वो clear होता है रक्त रक्त actually मैं अगर पूछा जाए कि रक्त के घटक रक्त किन किन कोशिकाओं से मिलके बना है तो वो आपके पास होंगी सफेद रक्त कोशिकाओं ला रक्त कोशिकाओं पट्टीकाणू और plasma इन चीजों से मिलके जो है वो रक्त जो है वो बनता है एक question यहां से clear है दूसरा यहां पे हम आते हैं सफेद रक्त कोशिकाओं जो है वो हमारे शरीर की पुलिस होती है पुलिस का काम आपको पता है कि जो सरारती तत्तब होते हैं उनको भगाना होता है उनको नियंतरित करना होता है तो सफेद रख्थ कोशिकाएं भी जो है वो हमारी बोड़ी की क्या है पुलिस हैं ओके और लाल रक्त कोशिकाएं जो है हमारी वो जो है वो ऑक्सीजन का वहन करती है यानि कि हर एक बोड़ी के पार्च को हर एक कोशिका को जो है वो ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाती है और प्लाजमा जो है वो एक द्रब चाइप का एक लिक्योड्स है वो भी आ सही अंसर होगा जब हमें जोड लग जाती है खून का थक्का सा बन जाता है यानि कि ताकि ब्लड जो है वो ना बहे तो वो सेल्स जो है वो कौन सा रक्त का वो थक्का जो है कौन बनाता है तो इसका सही अंसर जो है प्लेटर्स या फिर पट्टेगान तो यहां से आपके तीन question जो है वो clear हुए है और ये question आपके paper में भी ऐसे ही आगे वाले question को clear करेंगे बशर्ते आप बस इन्हें समझें आप ये ना सोचें कि ये one mark का question है multiple choice है बहुत easy है हम खुद बनाएंगे तो और हम एक question से ही चार question जो है निकल या निकाल सकते हैं और आगे भी मैं बताओंगा कि इनका फायदा आपको कहा होने वारा है so next हिर्द्य से oxygen सम्रिद रख्त के शरीर के सब ही भागों में ले जाई जाती है so मैं यहाँ पे जो है oxygen which blood from heart is carried to all parts of the body by artery veins blood vessels capillaries तो हम यहाँ देखेंगे सबसे पहले धमनी राइट यहाँ पर पहली option धमनी है दूसरी शीरा है और जो आपकी चोती है केशिक आए है और तीसरी जो है वो रक्त बाइनी है तो हम पहले सबसे पहले धमनी के ओपर आते हैं धमनी जो है वो हमारे हिर्दिय से जो है वो oxygenated या oxygen से भरा हुआ blood जो है वो हमारे फेफ्रो तक जो है या हमारी body के हरे एक parts में जो है वो इसका काम जो है पहुंचाने का है धमनी के द्वारा ही हमारे हरे कोशिका में oxygenated या oxygen से भरा हुआ blood जो है पहुंचता है और शीरा जो शीरा है वो carbon dioxide से भरे हुए blood को जो है हमारी पूरी body से collect करके फिर से कहां पहुँचा देती है वो पहुँचा देती है फेफडों में और फेफडों में क्यूं क्यों कि वहाँ पे फिर से oxygen जो है वो oxygen प्रापत करे और फिर से हमारी body में circulate हो तो इस तरह से जो है वो चक्कर जो है बना रहता है तो इसका जो सही अंसर है उसका धमनी तो धमनी जो है वो सही अंसर रहेगा लेकिन यहाँ पर याद रखने का तरीका मैं बदा देता हूँ धमनी धमनी है बड़ी धमनी और शीरा दो बहने है धमनी धमनी बड़ी है तो यह काम भी बढ़ करती है इसलिए ये काम बड़ा किया कर रہी है हमारे पूरी बौड़ी को जो है वो बलड ऑक्सिजिण से बढ़ा हुआ बलड जो है सप्लै कर रही है और शीरा इसकी छोटी बहन है तो वह जो है का doubt जो है clear हुआ होगा और तीन question और भी clear हुए होगे तो next question आपको diagram दिखाया गया है आप जैसे कि आप देख पा रहे होंगे diagram तो यहाँ पे किस पोधे में होता है ये क्या वो cactus में है जी नहीं ये cactus का बोधा नहीं है आलू में बिलकुर आलू की पत्ती से ऐसे चोटे चोटे प्रार्स नहीं निकलते है क्या ये hydra है no hydra भी नहीं है तो इसका सही answer जो है वो आपके पास bryophyllum bryophyllum की जो है ये पत्ती है तो यहाँ से जो है इसका सही answer go है यानिके c bryophyllum and next battery का पत्ती का symbol of battery जी हाँ सबसे पहले तो आपको थोड़ा सा हम option देख लेते हैं पहला option जो है हमारे पास यहाँ पे जो है यह बलब का है यहाँ पे torch के बलब जो की बलब का symbol यह रहेगा तो एक option आपका यहाँ से clear होता है और यह जो आपको option भी दिख रही है यहाँ पे एक जो है वो जो लंबा डंडा है वो positive दिखा रहा है और चोटा वाला जो है negative दिखा रहा है तो यह एक cell है इक represents cell तो यह जो है वो cell का symbol है और यह जो D है यह सियोजी तार या जो हमारे घरों में तार होती है या वो symbol दिखा रही है और last में एक या एक से ज़्यादा cell अगर किसी circuit में लगे हो किसी परिपत में हो तो वो बन जाती है battery तो battery का symbol यह है एक या एक से अधिक cell यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने cells हैं 1 and 2 तो यहाँ से आपके तीन question जो है वो clear हुए होंगे ऐसी मैं आशा करता हूँ and next निमन मैं सही समन्द जो है वो च्छाटी है correct ती choose the correct relation चाल का सही है चाल के आपके पास चार option है तो आपको मैं जल से बता दू चाल जो है वो आपकी दूरी बटेस में यानि कि total जो आपकी distance covered हुई और total जो इसको time लगा divided by total जो है वो इसका सही answer तो option को जो है इसका बिल्कुल सही answer है and next very important अपनी class अगर आप नए है इस channel में तो ज़रूर subscribe करें अपनी class channel को क्योंकि इस तरह की interesting study materials और regarding to examination आपको बहुत सारे material मिलने वाला है और साथ में वेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वारे वीडियो की notification आप तक पहुँचे और telegram group जो है ज़रूर join करें क्योंकि वहाँ छोटी वड़ी हर update और PDF जो है वहीं पे मैं upload करता हूँ and next question जो है निमन मैंसे सबसे मजबूत तना किसका है जी हाँ पेड, जारी, शाक या फिर लता ट्री, शर्व, हर्व, एंड क्रेपर तो यहाँ पेड जो है सबसे सबसे हमें strongest चाहिए तो हम बारी बारी करके लेते हैं पेड आपने देखा होगा आम का डाइग्राम जो आपके दिमाग में रखें क्या उसका तना strong है या फिर जारी, जारी आप देख सकते हैं गुलाब का अगर आपका पोधा लगा हुए तो वो भी या आपके जारी है तो क्या उसका तना strong होगा, शाक हर्व, क्या उसका तना कोई जिसका तना जो है greenish होता है तो ऐसा आपने दिमाग में रखें और lata, lata means creeper यानि के ककड़ी आप बहुत पसंद होगी कहीं को, या फिर pumpkin कदू, उसकी आपने देखी होगी पहाडी में या आपकी local language में बेल भी कहते हैं उसे, तो उसका तना क्या मजबूत होगा, तो आपको मुझे लगता है, इसका answer जो है पता चल चुका है, पेड़ का सबसे ज़्यादा है, तो पेड़ी को जो है, यानके ए जो है, वो इसका सही answer है, ओके and next, very important आपका competitive exam, ये के बाद जब आप नौकरी के लिए जाएंगे, तब भी आपको ये question कहीं ने कहीं मिलेगा, बिसब जल दिवस कब मनाय जाता है, तो उसका सही answer जो है, वो है आपका 22 March, ओके, तो ये आपके 10 multiple choice question थे और मैं ये आशा करता है, और मुझे ये विश्माश है, कि आपने कम से कम यहां से 30 या हरे question से अगर तीन question भी अगर निकाले होंगे, तो 30 question बनते हैं, तो 30 question जो है मैं आपके clear करवा चुका हूँ, अगर ऐसा आपको लगता है, तो जरूर comment करें कि वाकई मैं आपको ये इस तरह से समझना या समझाना अच्छा लगा कि नहीं लगा, और क्या आपने पुरा वीडियो देखा कि नहीं देखा है, और क्या आपको इस वीडियो से कुछ help मिली आपके exam के लिए कि नहीं मिली तो आप मुझे जरूर पताएं, तभी मैं आगे कुछ और पेपर लेके आ सकता हूं, otherwise मैं यहीं पर इसको stop कर दूँगा, इस वेपर के बाद, okay, 7th के लिए, यह फस्ट वीडियो है, मेरा 7th क्लास के लिए, so next, चरी, question number 2, देख लेते हैं, खालिस्तान जो है, वो रक्त में, खालिस्तान कोशिका है, शरीर में प्रवेस करने बाले रोगानों को नस्ट करती है, तो मैं पहले बता चुका हूं कि हमारे body की police, जो है, वो सफेद रक्त करनी का है, यानि कि white blood cells है, तो इसका answer, जो है white blood cells, जो जो हमने पहले discuss किया था, वो है, रक्त के बारे में, जो हमने पढ़ा था, वही जो है, आपका इसका सही answer है, स्फेद रक्त कोशिकाएं, जो है, या करनी काई, जो है, या फिर white blood cells, जो है, वो इसका सही answer है, ऐसे परिवर्तन जिन में नए पदार्त, खालिस्तान, पदार्त बनते हैं, खालिस्तान परिवर्तन कहलाता है, तो पहले भी मैं discuss कर चुका हूँ, अगर आपने उपर अच्छे से समझा होगा, तो यह जो है, वो रसाइनिक परिवर्तन है, chemical, right, इसमें जो है, chemical, भौतिक परिवर्तन और रसाइनिक परिवर्तन है, यानिके, chemical changes, okay, अगला देखें, तो जनक पादप के काईक भागों से नए पादप के उत्पादन को प्रक्रम को खालिस्तान कहते हैं, यह भी आपका उपर से ही आया, तो इसे कहते हैं काईक प्रवर्धन, right, शाक बन में निमन, यानिकि लो़र परत जो है, वो बनाती है, how form a lower layer in the forest, तो य जो हैं, वो सही गलत आएंगे, लोहा और जंग एक ही पदारत है, जी नहीं, बिलकुल, दोनों ही अलग है, and भाप को संगनन रसाइनिक परवर्धन नहीं है, तो इसका अंसर जो होगा, वो यह जो स्टेटमेंट है, बिलकुल सही लिखी है, भाप का संगनन रसाइनिक है, बिद्युद खंटी में बिद्युद चुमबक होता है, an electric well has an electron magnet, जी हां, बिलकुल होता है, तो यह जो है, वो बिलकुल सही है, मचलियों में स्वस्शन के लिए फेपडे होते हैं, जी नहीं, फेपडे हम इनसानों में होते हैं, और मचलियों के अगर बात करें तो इन तो हम वो लेंगे जो हमें सबसे पहले आता है तो अपने आप ही जो है ये हम साथ जो है वो कर लेंगे सो मचली के बारे में अभी आपने ओपर खालिसान में मैंने आपको बताए कि मचली में क्यों थे हैं klomes तो मचली के लिए हम सीदे klomes के उपर जाएंगे और नेक्स्ट जो है हम एस्ट के लिए जाएंगे तो इस्ट जो है वो बनाता है alkohol ऑके और डाइफ्रेम की हम बात करें तो ये chest cavity है यहारी वक्स गुहा है और पतियों की अगर हम बात करें तो पत्तियों का यहाँ पत्तियों में यहाँ है स्टोमेटा यहाँ फिर रंदर, वहाँ पर रंदर होते हैं जो गैसिस एक्षेन्ज होती हैं तो लगबग आपके सभी जो हैं वो मिलाण जो हैं वो बन चुके हैं और यह question भी आपका जो है clear हो चुका होगा चलिए next question है किसे गतिक सजीव इकाई भी कहा जाता है और हरे फेफरों के नाम से किसे जाना जाता है तो इसका answer जो है the forest are called dynamic living entity because of various plants animals and microorganism यानिके इसका सही जो answer है वो भी तुनों का एक है forest, one, jungle और इन्हें हरे फेफरों के नाम से भी जाना जाता है so next जो है आपका diagram है चितर में दरसाए गए बिद्दुद परिपत को निरूपत करने के लिए परिपत और एक खींचिये तो ये जो है वो आप इसको भी draw कर सकते है book का ही ये question है तो वहां से आप देख सकते है और अगर यहां पर आप देखना चाहें तो वो भी मैंने draw कर दिया है तो ये जो है वो इसका answer जो है वो रहने वाला है और नेक्स जो है आपका खुद का अपनी class चैनल तो अगर आप एक वार फिर से आप से वही वात अगर नहीं है तो जुरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें अगर आपको मजा रहा है पढ़ने में तो आगे भी मैं इस चीज को जारी रखूंगा जुरूर सब्सक्राइब करें आप अपनी class आपका खुद का ये मज़ खुद का आपका चैनल जो है नेक्स हम बढ़ते हैं दिये गए नामांकित चित्र को नामांकित कीचिए level given diagram आपने जो है इनका level करना है यानि के इनको नाम देना है तो diagram आपके सामने है चलिए इनमें से और करके है जो भी आपको अच्छे से याद है वो आप जरूर लिखें तो एक मैं आपको बता दूँगा और दूसरा का आपने खुद नाम देना तो इसका जो नाम है वो अंकुरित होता हुआ आपका प्राकन है या फिर एंथर है और ये जो आपका पूछा गया है इसका नाम जो है वो अंड कोशी का है जो आपका ओवं सेल है और एक आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ जिसके आप मुझे नाम कमेंट बॉक्स में कमेंड देंके मैं अभी देखना चाहता हूँ कि आप कितने सही जो है वो लिखते हैं रक्त का रंग लाल क्यों होता है तो हीमोगलोबिन के कान जो है वो बलड रेड होता या अलेंगिक जनल के बिविन बिदियों का बर्णन कीजिए और डिस्क्राइब ये डिफरंट मैथर्ट्स ओफ एसेक्षवल रिप्रोड़क्शन तो यहाँ पे ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है तो आपको उस हिसाब से ही लिखना पड़ेगा लेकिन मैं फिर भी यहाँ पे आपको बता दू कि अलेंगिक जनल या एसेक्षवल रिप्रोड़क्शन जो है वो मेली चार तरह की है मुगलन, खंडन, बिजानो, उत्पादित और काइक प्रवर्थन यहनिकि यह चार तरह की है तो आप इनको अच्छे से डिस्क्राइब जो है वो करे तब ही आप पूरे माक्श ले सकते है और भी जो मैं प्राकीनन की बिविन भी नहीं है यह आपको आप्शन करके जो है कुश्चन दिया गया है तो इसके भी आपके चार जो है पॉइंट है वो पानी के दौरा प्रकिनन बाईयू के दौरा प्रकिनन बायू के दौरा और जन्तों के दौरा और लास्ट में जटके से फटने के दौरा जो है वो इनके चार पार्ट्स है और नेक्स क्वेशन क्वेशन नमबर टैन ये आप्शन करके दिया हुआ था 2021 में जो था वो आया था और इसमें किसी गली में 50 घर जिसके जिनके लिए 10 नलकूप लगाएगे हैं बहुम जलस्तार पर इसका देरग अबदी प्रभाब जो है क्या पड़ेगा तो नेचुली है अगर बहुम जलस्तार पर क्या प्रभाब पड़ेगा आप खुद जान सकते हैं कि वो नीचे ही जाएगा तो ज़्यादा अगर हिरन बढ़ गे तो हमारी फसलों को खा जाएंगे यहां से मैं आपको इतने ही बताऊँगा बाकिया बुक में डिटेल में आपनी पड़े नोट बुक में नोट किया होगा और उत्सरजन तंतर का नाम आंके चितर बनाई यह चार नंबर का यह चार नोट के प्रवाइवी नोट के पीस मानता है और अंतर यह भी कॉशन बहुत इंपोर्टन है वाइवी अ मींस इन दी प्रेसेंस आफ ऑक्सीजन और अवाइवी मीन इन दी अपसेंस आफ ऑक्सीजन ठीक है सो नेक्स कॉशन समझाई कि लकडी का जड़ना और छोड़े टुकड़ों का काठना दो विविन प्रकार के परिवर्तन क्यों है जी हम बिल्कुल आपको यह कॉशन मैं समझा जुका हूँ उपर सबसे पहले अगर आपने ध्यान दिया होगा तो लकडी का जड़ना जो है वो एक अरासाइनिक परिवर्तन है और लकडी का छोटे-छोटे टुकड़ों में करना जो है बहुत एक परिवर्तन है मैं इतना ही समझाऊंगा यहां पे क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो गया तो में भी आप देखे या ना देखे और बोर हो तो नेक्स क्वेशन पादबो में बासपोर सर्जन क्यों अवशक है सरी दोराब सिर्ज पतारतों को सर्जी करना क्यों अवशक है और आपका एक्सप्रेशन एक पूछा गया है तो बहुत ही इजी है यह टू मार्क्स का लास्ट में अपनी क्लास आप जरूर सबस्क्राइब करके जो है बास्ट में आप यही है कि आप निकलास चैनल जरूर सबस्क्राइब करके जाए अगर आपको लगता है कि यह वीडियो हमारे लिए हैल्पूर रहा है और लाइक भी जरूर करना है और शियर भी जरूर करना है